Hello students, my name is Geetanjali Andheriya. Welcome to Step Up Academy. Super quick revision की श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। सुपर क्विक रिवीजन कितना अच्छा लगता है सुनने में, बहुत जल्दी में हमारी पूरी पुनरावृत्ति। जी हाँ, एक एक पाठ कम समय में समाप्त, और इसके ही साथ आप कर पाएंगे अपनी पूरी तैयारी और हो जाएंगे पेपर के लिए निश्चिंत, क्योंकि Step Up Academy इसीलिए तो तैयारी करवा रहा है कि आपको टेंशन में आके पेपर में कुछ नहीं लिखना है। आराम से पढ़ते जाइए, हर पार्ट को इतनी गहनता के साथ पढ़िए, पूरा पढ़ा वन शॉट में, लाइव में भी, और फिर आ जाते हैं हम सुपर क्विक में। आपको क्या, आप एमसीक्यू पर भी जाएंगे, क्योंकि पार्ट तो हमें पूरा कोना कोना छांट लेना है, कहीं से कोई शब्द बचना नहीं चाहिए। तो हिंदी में कक्षा 10वीं का जो पाठ है, पाठ 2 तुलसीदास। जी हाँ, ये काव्य खंड है। इस काव्य खंड में तुलसीदास के जो हमारे पद हैं उनकी तरफ हम चलते हैं, दोहों की तरफ, कि इसमें पूरे के पूरे बड़े पद दिए गए हैं। किसके बारे में बात की गई? तुलसीदास जी वाला जो ये पाठ है, इसमें परशुराम का संवाद है, और ये जो संवाद है वो है <clears throat> Lakshman और परशुराम जी का संवाद। इसमें क्या बोला गया है कि जब परशुराम जी का धनुष टूट जाता है, जब सीता से विवाह करने के लिए जाते हैं और राजा जनक जो भी रखते हैं उनके सामने प्रस्ताव, ये शर्त रखते हैं कि ये धनुष जो उठा लेगा, क्योंकि एक बार क्या होता है कि सीता जी धनुष को उठाती हैं, जब उनका विवाह नहीं हुआ था तो ऐसे सफाई करते हुए कुछ करते हुए धनुष बीच में पड़ा हुआ था, तो उन्होंने उठा के उसको रख दिया। उन्होंने कहा कि इतना भारी धनुष जब मेरी बेटी उसको खिसका सकती है, उठा सकती है, तो मैं तो इसका विवाह ऐसे ही वीर पुरुष से करूंगा जो इस धनुष को उठा ले। तो उन्होंने उनके स्वयंवर में यही शर्त रखी थी कि जो इस धनुष पर उठाकर प्रत्यंचा चढ़ा देगा वो उससे हम अपनी पुत्री का विवाह कर देंगे। और रामचंद्र जी ने तो उठाया और धनुष को ऐसे प्रत्यंचा की धनुष को तोड़ भी दिया उन्होंने तो, जिस पर परशुराम जी आगे बहुत क्रोध में थे। और परशुराम और लखन के बीच में, मतलब लक्ष्मण के बीच में बहुत बातें हुई, बहुत व्यंग हुए, क्रोध आया। परशुराम जी ने भी बहुत कुछ बोला कि क्या तुम बच्चा समझकर मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ, नहीं तो तुम्हारी मैं अभी हत्या कर दूँ। वो कहते कि आपने हमें कोई निम्न कोटि का समझा है, आपने हमें कोई वो समझा है कि हम कोई छोटे फल हैं कि हम कट जाएंगे, या हम कोई उगता हुआ फल है जो उंगली दिखाने से डर जाएगा, मुरझा जाएगा। तो आप ऐसा नहीं है, यदि आपको ज़रूरत है तो हम आपको और खजाना खोल के पैसा दे देंगे। इस तरीके की बहुत सारी व्यंग्यात्मक बातें होती हैं। तो इस <coughs> पाठ से संबंधित जो भी प्रश्न है वो प्रश्न यहाँ पर आपको हैं, और ये मुख्य रूप पर जो प्रश्न है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट भी है आपके सुपर कुक में है। तो पाठ से संबंधित जो भी प्रश्न है जो आपके लिए आवश्यक है वो यहाँ पर उपस्थित है। परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूट जाने के लिए कौन कौन से तर्क दिए हैं। जब परशुराम क्रोध कर रहे थे तो लक्ष्मण ने धनुष के टूट गया, अब टूट गया तो टूट गया, अब उसके बारे में लक्ष्मण ने बहुत तर्क दिए थे। बचपन में हमने ऐसे कई धनुष तोड़े हैं, क्यों अपना आप इतना क्रोध कर रहे हैं, इस धनुष से आपको क्या प्यार है, ऐसी सारी बातें, इस प्रकार की बातें करते हैं वो परशुराम जी से। देखिए जरा, परशुराम के क्रोध करने पर, धनुष के टूट जाने पर लक्ष्मण ने यह तर्क दिया कि आप किस लिए इतना क्रोध कर रहे हैं, बचपन में तो ऐसे हमने कई धनुष तोड़ डाले और इससे आपको इतना प्रेम क्या है, कारण क्या है, हमें समझ नहीं आता। लक्ष्मण जी ने यह तर्क भी दिया कि हमारी समझ में तो सभी धनुष एक समान होते हैं, रामचंद्र जी ने तो सिर्फ उसको छुआ था और चूंकि छूने भर से वो छूते ही टूट गया, इस पुराने धनुष के टूटने से क्या हानि और क्या लाभ, इसमें श्री रामचंद्र जी का कोई दोष नहीं। तो बता देते कि देखो भाई, जो तर्क देते हैं वो ये देते हैं कि बचपन में आपको इतना क्रोध क्यों आ रहा है, इस धनुष से इतना प्रेम क्यों, हमने तो बचपन में ऐसे कई धनुष तोड़े और मैं तो ये मानता हूँ धनुष तो धनुष होते हैं, और इस पुराने धनुष को हाथ लगाते ही से ही रामचंद्र जी से ये धनुष अपने आप ही टूट गया, इसमें रामचंद्र जी का दोष नहीं है, धनुष पुराना था, पुराने धनुष के टूट जाने से क्या हानि क्या लाभ। ये वो सारे तर्क देते हैं परशुराम जी के सामने। अगला प्रश्न आता है कि लक्ष्मण और परशुराम के संवाद का जो अंश आपको सबसे अच्छा लगा उसे अपने शब्दों में और संवाद शैली में लिखिए। कौन सी ऐसी बातें थी जो आपको बहुत अच्छी लगी? देखिए सबकी अपनी अपनी होती है। मैंने जो यहाँ पर दिए वो ये कि मेरे अनुसार लक्ष्मण और परशुराम जी के संवाद की जो अंश है वो अच्छा लगा कि लक्ष्मण, हे मुनि, मनुष्य धनुष तोड़ने में किसी की लाभ हानि की चिंता नहीं करते, यह धनुष तो छूते ही स्वयं टूट गया, अतः आपका हम पर क्रोध करना सर्वदा अनुचित है। परशुराम कहते, हे दुष्ट बालक, तू मुझसे तथा मेरे स्वभाव से परिचित नहीं है, मैं अत्यंत क्रोधी हूँ। अब तक मैं तुझे बालक समझकर तुम्हारा वध नहीं कर रहा था और तू मुझे सिर्फ साधारण मुनि समझ रहा है। लक्ष्मण, हे मुनि, आप स्वयं को बहुत बहुत बड़ा योद्धा मान रहे हैं, मुझे बार बार अपना फरसा दिखा रहे हैं और आप फूंक से, क्या आप ऐसे वो हो कि आप फूंक मारकर पहाड़ उड़ा दोगे? हम भी कोई कुम्हड़ा के बतिया के समान कोमल बालक नहीं है, जैसे एक फल होता है जो आपकी धमकियों से डर जाएंगे। आपके वचन ही अत्यंत कठोर हैं, तो आपको धनुष, बाण या फरसे रखने की जरूरत ही क्या है, आपके बाण ही कठोर है। ये बातें अच्छी लगी थी। और इसके अलावा यदि आपको कोई ऐसे संवाद है जो आपको अच्छा लगा है तो आप वो इंक्लूड कर सकते हैं, आप वो लिख सकते हैं, क्योंकि जब बात ये आती कि आपको क्या अच्छा लगा तो उसमें फिर हम अपनी अच्छी बातें लिखते हैं। तो ये यहाँ का था कि जब उन्होंने कहा था कि टूट गया तो टूट गया, तो उन्होंने कहा बच्चा बच्चा समझकर छोड़ रहा था मैं तुमको। परशुराम के क्रोध करने पर राम और लक्ष्मण की जो प्रतिक्रियाएं हुई उनके आधार पर दोनों के स्वभाव की विशेषता बताइए। देखिए जब ये हो रहा था तो राम तो शांत थे लेकिन लक्ष्मण क्रोध में थे। राम स्वभाव से ही कोमल हैं और विनयी हैं, दूसरों के प्रति विनम्रता रखते हैं, मन में बड़ों के प्रति आदर और श्रद्धा के भाव होते हैं। वे गुरुजनों के सामने झुकना अपना धर्म समझते हैं। कौन? राम। वे महाक्रोधी परशुराम के क्रुद्ध होने पर भी स्वयं को उनका दास कहते हैं। इस प्रकार वे परशुराम का दिल जीत लेते हैं।
लक्ष्मण राम से एकदम विपरीत है। तो राम कैसे हैं? राम विनम्र स्वभावी हैं, कोमल स्वभावी हैं, बड़ों के प्रति आदर सम्मान का भाव रखते हैं, गुरुजनों के सामने झुकना अपना धर्म समझते हैं। परशुराम के क्रोध के बाद भी वो स्वयं को अपना उनका दास मान रहे थे। इस प्रकार वे परशुराम जी का दिल जीत लेते हैं। लक्ष्मण राम से एकदम विपरीत हैं। वे बहुत उग्र और प्रचंड हैं। उनकी जुबान छुरी से भी तेज है। वे व्यंग वचनों से परशुराम को छलनी छलनी कर देते हैं। जो लक्ष्मण का स्वभाव है वो राम से बिल्कुल विपरीत है। वो उनकी जुबान छुरी से भी तेज चलती है लक्ष्मण जी की। परशुराम जी के वचनों, मतलब परशुराम जी से बातें करके परशुराम के वचनों का प्रति उत्तर देकर वो परशुराम को छलनी छलनी कर देते हैं। उनकी उग्रता व कठोर वचनों को सुनकर न केवल परशुराम भड़क पड़ते हैं, बल्कि अन्य सभा के लोगों को भी क्रोध आ जाता है। वास्तव में राम छाया है तो लक्ष्मण धूप है, राम शीतल जल है तो लक्ष्मण आग है। तो देखा जाए तो पाठ के आधार पर या जो था रामायण, उसमें दोनों का स्वभाव विपरीत था। राम शांत तो लक्ष्मण क्रोधी। राम शांत स्वभाव में और क्रोध करके क्रोध का घूंट पी जाते थे, क्रोध नहीं करते थे, और वहां पर लक्ष्मण अपने वचनों से क्रोध प्रदर्शित करते थे। राम के वचन शांत और कोमल होते थे, जबकि लक्ष्मण के वचन क्रोध से पूर्ण होते थे, कुठार से भी तेज उनके भी होते थे, छलनी छलनी कर देते थे वो। तो इस तरह दोनों के स्वभाव में अंतर है जो यहाँ पर बताया गया। आप चाहें तो इसको एक अंतर के जैसे भी लिख सकते हैं। परशुराम ने अपने विषय में सभा में क्या क्या कहा, निम्न पद्यांश के आधार पर लिखिए। क्या कहा था? बाल ब्रह्म चाहिए अति कोही, विश्व विदित क्षत्रिय कुल दोही, भुजबल भूमि भूप बिन कीन्ही, विपुर बार मही देव दीनी, सहज बाहु बहु धेदन हारा, परसु विलोकी महीप कुमारा, मातु पितई जनी सोच बस करसी, महीस किशोर गर्वन के अर्भक दलन, परसु मोर अति घोर। तो इसके आधार पर बताना है कि परशुराम ने अपने विषय में क्या कहा था। मैं बाल ब्रह्मचारी हूँ, संसार में विदित है कि मैं क्षत्रिय कुल का विद्रोही हूँ, भुजबल भूमि <coughs> भूप बिनु कानू, विपल बार मही देव, मतलब कई बार मैंने देवों को क्या किया है। एक अब देखिए यहाँ पर बताएंगे कि मैं परशुराम ने अपने विषय में चौपाई में कहा है कि मैं बाल ब्रह्मचारी हूँ, <clears throat> स्वभाव से प्रचंड हूँ, मैं क्षत्रिय कुल का विश्व प्रसिद्ध घोर शत्रु हूँ, मैंने अपने भुजबल से अनेक बार पृथ्वी के राजाओं को हराया है और मैंने कई बार पृथ्वी को जीतकर इसे ब्राह्मणों को दान में भी दिया है। मेरा फरसा बड़ा भयानक है, अतः हे राजकुमार लक्ष्मण, सहस्त्र भुजाओं को काटने वाले मेरे इस फरसे को देख, मेरा फरसा बहुत ही भयानक है।
हे राजकुमार लक्ष्मण, तू मुझसे भिड़कर अपने माता पिता को चिंता में मत डाल, अर्थात अपनी मृत्यु को बुलावा मत दे, क्योंकि मेरा यह भयंकर फरसा गर्भ में पल रहे शिशुओं तक का नाश कर चुका है। <clears throat> अपने बारे में परशुराम जी क्या कहते हैं कि मैं बाल ब्रह्मचारी हूँ, मेरा क्रोध भयंकर है, मैं क्षत्रिय कुल का हमेशा से ही विद्रोही रहा हूँ या विद्रोह घोर शत्रु रहा हूँ। मैंने अपने भुजबल से कई बार, अनेक बार इस पृथ्वी के राजाओं को परास्त किया और ये पृथ्वी कई बार ब्राह्मणों को दान में भी दी है। मेरा फरसा बहुत ही भयंकर है, इसलिए हे राजकुमार मेरे फरसे से डर। तुम अपने माता पिता को चिंता में मत डाल, अपनी मृत्यु को बुलावा मत दे, क्योंकि मेरे इस फरसे ने गर्भ में पल रहे शिशुओं तक को नाश कर चुका हूँ, शिशुओं तक का वध कर चुका हूँ। ये उस पद्य, ये जितनी भी बातें हैं इस पद्यांश में दी हुई थी। ये जो पद्यांश हमने पढ़ा इस पद्यांश का ही अर्थ है, क्योंकि उन्होंने कहा है पद्यांश के आधार पर परशुराम जी अपने बारे में क्या कह रहे हैं। अगला है, लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या क्या विशेषताएं बताई हैं। वीर योद्धा कैसे होते हैं? वीर योद्धा ऐसे होते हैं जो मुंह से बखान कम करते हैं, युद्ध ज्यादा करते हैं। लक्ष्मण ने किसी भी वीर योद्धा की विशेषताओं के बारे में कहा था कि वीर योद्धा व्यर्थ में अपनी वीरता की डींगे नहीं हाँकते, व्यर्थ में ही अपनी बड़वारी नहीं करते हैं, बल्कि युद्ध भूमि में युद्ध करते हैं, अपने अस्त्र शस्त्रों से वीरता का प्रदर्शन करते हैं। शत्रु को सामने पाकर जो अपने प्रताप की बातें करते हैं वो तो कायर होते हैं। तो उन्होंने क्या कहा कि जो वीर होते हैं वो <clears throat> जबरदस्ती में डींगे नहीं हाँका करते, युद्ध करते हैं, व्यर्थ ही अपनी डींगे नहीं हाँकते, बल्कि युद्ध भूमि में उत्तर देते हैं। और जो युद्ध भूमि में अपने अस्त्र शस्त्रों का प्रदर्शन नहीं करते वो केवल अपनी बातों से ही प्रदर्शन करते हैं, और वही लोग कैसे होते हैं? कायर होते हैं। तो ये उन्होंने कहा है किसके बारे में? जो योद्धा होते हैं उनके बारे में। अगला प्रश्न है, साहस और शक्ति विनम्रता हो तो बेहतर है। इस कथन पर अपने विचार लिखिए। साहस और शक्ति के साथ यदि विनम्रता भी हो, आप में साहस है, आप में शक्ति है, और यदि आप में शिष्टाचार भी है, विनम्रता भी है, लोगों के सामने झुकना आता है, तो फिर तो सोने पे सुहागा है। देखिए, साहस और शक्ति मानव मात्र के लिए सद्गुण है, बिल्कुल है, <clears throat> जो अत्यंत आवश्यक है। अगर इनके साथ विनम्रता का मिलन हो जाए तो क्या कहना। अक्सर साहस और शक्ति के प्रदर्शन में विनम्रता छूट जाती है, इसे साहस और शक्ति का विरोधी मान लिया जाता है, परंतु वास्तविकता इसके विपरीत है। साहस और शक्ति विनम्रता के साथ ही प्रशंसनीय है। तो साहस और शक्ति दोनों ही किसकी पहचान है? दोनों ही सद्गुण है, अत्यंत आवश्यक है। लेकिन यदि साहस और शक्ति के साथ विनम्रता आ जाए, झुकने का गुण आ जाए, तो कहना ही क्या। कई बार ऐसा होता है कि व्यक्ति के अंदर साहस आता है, शक्ति आती, तो विनम्रता खो जाती है, क्योंकि विनम्रता का उसका विलोम मान लिया जाता है, जबकि ऐसा नहीं है। साहस और शक्ति यदि हमारे पास है तो विनम्रता होना और अधिक लाभदायक है, और ये हम इसके होने से प्रशंसा के पात्र बनते हैं।
अगला है कि आपको भाव स्पष्ट करना है। बेहसी लखनु बोले मृदुबानी, अहो मुनिसु महाभटवानी। पुनि पुनि मोहे दिखाव कुठारू, चढ़त उड़ाबन फूकी पहारू। बेहसी मतलब हंसते हुए लखन बोले मृदुवाणी, मीठी वाणी में बोले, अहो मुनीसु महाभटमानी, अरे मुनि आपको जो अभिमान है, पुनि पुनि बार बार, मोही दिखाव कुठारू, मोहे आप अपना कुठार, आप अपना फरसा बार बार मुझे दिखा रहे हो। चाहत उड़ाबन फूकी पहारू, पहारू मतलब पहाड़, आप क्या चाह रहे हो कि आप फूंक मारकर पहाड़ को उड़ा दोगे? इतना है कि आप मुझे कुठार दिखाकर डरा दोगे? लक्ष्मण हंसकर कोमल वाणी में बड़ बोले, परशुराम से बोले, अहो मुनिवर आप तो माने हुए योद्धा हैं, आप मुझे बार बार कुल्हाड़ी इस प्रकार दिखा रहे हैं मानो फूंक मारकर आप पहाड़ उड़ा देंगे। आशा यह है कि परशुराम का गरज गरज कर अपनी वीरता का प्रदर्शन करना, गुणगान करना व्यर्थ है। इसमें क्या है, उनकी वीरता जो है वो खोखली दिखाई दे रही है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है, क्योंकि हर बार वो क्या कर रहे हैं, अपनी वीरता का प्रदर्शन ही कर रहे हैं। तो कह रहे हैं आपको क्या लगता है आप अपनी फूंक से पहाड़ उड़ा दोगे? बार बार आप मुझे कुल्हाड़ी दिखा रहे हैं, कुठार दिखा रहे हैं, अर्थात आप अपनी वीरता का जो प्रदर्शन कर रहे हैं वो व्यर्थ है, खोखला है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। अगला भाव स्पष्ट करना है, यहाँ कुम्हड़बतिया कोई नहीं जो जे तर्जनी, तर्जनी क्या होती है, उंगली, ये वाली, देखी मारी मरी जाही। आपने सुना है ना कि खिलते हुए यदि फूल है, कली है उसकी, तो आपने कहा वो खिल रही है, तो मना करते हैं बूढ़े पुराने लोग, कहने लगते हैं नहीं नहीं उंगली मत दिखाओ, वो मुरझा जाएगी, वो खिलेगी नहीं। तो वही बात को बोला है कि यहाँ मैं कुम्हड़ बतिया, कोई मैं काशी फल भी बोलते हैं या फिर कद्दू का भी छोटा फूल बोलते हैं, छोटा सा फल, कि मैं वो नहीं हूँ, बढ़ते हुए कद्दू के पहले छोटा होता है, तो मैं कोई कुम्हड़, कोई कद्दू नहीं हूँ या फिर काशी फल नहीं हूँ छोटा सा, कि जिसमें आप तर्जनी दिखाओगे, मतलब आप अपनी उंगली दिखाओगे और मैं मुरझा जाऊंगा। कुठारू सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। वो कह रहे हैं कि <clears throat> ये जो आप मुझे लक्ष्मण उनसे कहते हैं कि अभिमान कुछ कहा तो उनके शस्त्र और फरसे को देखकर कहा, मतलब कुठारू सरासन बाना, वो कह रहा है कि जो भी मैं आपसे कह रहा हूँ ये तो मैं आपके, <clears throat> मैं कुछ कहा सहित अभिमाना, मैंने अपने जो अभिमान के साथ कहा क्योंकि मेरे पास भी ये सब कुछ है। कवि ने परशुराम के झूठे अभिमान को काव्य रूढ़ी के माध्यम से स्पष्ट किया है। क्या समाज में पुरानी युक्ति है कि कुम्हड़े के छोटे फल की ओर यदि उंगली दिखा दी जाए तो वो मुरझा जाता है। लक्ष्मण कुम्हड़े के कच्चे फल जैसे कमजोर नहीं थे जो परशुराम की धमकी से डर जाते। लक्ष्मण यदि उनसे अभिमान पूर्वक कुछ कह रहे थे तो उनके अस्त्र शस्त्र और फरसे को देखकर ही कह रहे थे कि ये जो आप दिखा रहे हो ना, ये हम डरने वाले नहीं हैं इससे। तो ये उसका भावार्थ बताया गया है कि क्यों लक्ष्मण ने ऐसा बोला था। अगला प्रश्न है, गाधी सुनु का हृदय हसी मुनि हरि हरे सूझ, अमवय खाड़ना अयमय खाड़ना उखमय अजहु ना बूझ अबूझ।
प्रस्तुत काव्यांश का भाव यह है कि जिस प्रकार सावन के अंधे को चारों ओर हरा हरा, यदि सावन में कोई व्यक्ति अंधा हो जाए फिर तो उसे लगता वो हमेशा उसे सावन ही नजर आता है, क्योंकि उसको वही देख के वो अंधा हुआ था। तो सावन के अंधे को हर जगह हरियाली दिखाई देती, वैसे ही विजय के मद में चूर व्यक्ति को, जिसने जीत प्राप्त कर ली हो, उसमें चूर व्यक्ति को सभी वीर योद्धा तुच्छ लगते हैं। अरे हम ही हैं बड़े, हमने ही जीता है वो युद्ध, बाकी सब लोग तो बेकार हैं। तो <clears throat> जो योद्धा होता है उसको सारे योद्धा कैसे दिखते हैं? तुच्छ, निर्बल नजर आते हैं। परिणाम स्वरूप वह अपने से ताकतवर शत्रु पहचान कर भी नहीं पहचान पाता। वो अपने जो ताकतवर शत्रु होता है उसको पहचान कर भी वो पहचान नहीं पाता है। तो उसी को बताया गया है कि काव्यांश में कि जिस प्रकार सावन के अंधे व्यक्ति को हमेशा हरा हरा ही दिखाई देता है, उसी प्रकार विजय में मद या फिर जीत के घमंड में चूर व्यक्ति को सभी योद्धा निम्न और तुच्छ कोटि के ही दिखाई देते हैं। परिणाम स्वरूप वह अपने ताकतवर शत्रु को पहचान कर भी पहचान नहीं पाता, क्योंकि वो अपने सामने सबको क्या समझता है? निर्बल समझता है। अगला है पाठ के आधार पर तुलसी के भाषा सौंदर्य के यहाँ पर हमें विशेषता 10 पंक्तियां लिखनी है कि उन्होंने जो पाठ बनाया उसमें भाषा का सौंदर्य क्या था। तो भाषा का सौंदर्य क्या था? तुलसीदास जी ने रामचरित अवधि भाषा का प्रयोग किया रामचरितमानस में। कवि ने दोहा और चौपाई छंद का सुंदर प्रयोग किया है। दो चौपाइयों के बाद एक दोहा रखा गया है। भाषा में व्यंग्यात्मक शैली का प्रयोग हुआ है। भाषा अलंकारों से सुसज्जित है। तो अवधि भाषा का प्रयोग है, दोहा और चौपाई का प्रयोग और छंद का सुंदर प्रयोग हुआ है। चौपाई के बाद दोहे को क्रम से रख के सुंदरता आई है। व्यंग्यात्मक भाषा का प्रयोग है और अलंकार से पूरा का पूरा जो चौपाइयां हैं वो सजी हुई हैं। अब यहाँ पर और भी है, उसके आगे का है वो हमने यहाँ तक 5 देखे थे। छंद में मात्राओं के बंधन का पूरा निर्वाह हुआ है। किस प्रकार की छंद की मात्राओं का प्रयोग हुआ है, पूरा सही सही वर्णन है। गेयता का मतलब गेय शैली में है, गाने की शैली में है। संवादात्मक शैली का भी प्रयोग हुआ है, अंश में नाटक के जैसा। ओज गुण है और वीर रस भी है। भाषा विषय के अनुरूप है, अर्थ गांभीर्य युक्त एवं प्रभावशाली है। तो क्या क्या हमने देखा? गेय शैली में है, अलंकारों का प्रयोग है, दोहा चौपाई और छंदों का प्रयोग है, चौपाई के बाद दोहा रखा गया है। साथ ही व्यंग्यात्मक के साथ साथ ओज और वीर रस है, ओज गुण और वीर रस का प्रयोग है। विषय के अनुकूल भाषा है, संवादात्मक शैली का प्रयोग है, व्यंग्यात्मक शैली का प्रयोग है, छंद भी दिए गए हैं। तो इतनी सारी विशेषताएं इनके तुलसीदास जी के उस पद में है। इस पूरे प्रसंग में व्यंग का अनूठा सौंदर्य है। उदाहरण के साथ स्पष्ट करना है कि व्यंग कहाँ कहाँ आया है, बहुत जगह व्यंग्य किए हैं। प्रस्तुत पद के अध्ययन से पता चलता है कि लक्ष्मण के कथन में गहरा व्यंग्य। लक्ष्मण ने तो सारी बातें ही व्यंग्य में की हैं परशुराम जी से।
लक्ष्मण परशुराम से कहते हैं कि बचपन में हमने ऐसे कई धनुष तोड़ डाले, इस धनुष में ऐसा क्या हुआ कि आप इतने क्रोधी हो गए, तो छूने से ही टूट गया। परशुराम की डींगों को सुनकर लक्ष्मण फिर कहते हैं, हे मुनि, आप अपने को बड़ा भारी योद्धा समझते हो, तो क्या आप ये समझते हो कि फूंक मारकर आप पहाड़ उड़ा दोगे? हम भी कोई कुम्हड़बतिया का फूल फल नहीं है कि उंगली दिखाने से हम क्या हो जाएंगे, मुरझा जाएंगे। ये सारी व्यंग की बातें थी उनकी। एक वो कि पहले तो कई धनुष तोड़े, इसमें क्या बड़ी खास बात है, ये तो पुराना था, आप तो अपने आप को योद्धा समझते हैं, तो आप क्या समझते हैं फूंक मारकर हमको उड़ा देंगे? <clears throat> ये जो कुठार दिखा रहे हैं ना, हम कोई कुम्हड़बतिया का फल नहीं है कि हम उंगली दिखाने से हम क्या होंगे, टूट जाए। और भी बताया है, आप ये धनुष बाण व्यर्थ में ही धारण किए हो, आपकी वाणी ही इतनी कठोर है कि इनकी जरूरत ही नहीं है आपको रखने की। लक्ष्मण जी और व्यंग करते हुए कहते हैं कि आपके रहते आपके यश का वर्णन और कौन कर पाएगा, आप खुद ही तो करते जा रहे हो तब से अपने नाम का वर्णन। सूरवीर तो युद्ध क्षेत्र में युद्ध करता है, बातें नहीं करता। शक्ति से अपना प्रदर्शन करता है, केवल बातों से नहीं। परशुराम के शील पर पुनः व्यंग करते हुए लक्ष्मण जी कहते हैं, आपके शील को तो पूरा संसार जानता है, आप तो केवल अपने घर में ही सूरवीर हैं लगता है, किसी असली योद्धा से आपका पाला नहीं पड़ा। तो इतनी सारी बातें शुरू धनुष से लेकर फिर कुम्हड़बतिया के फूल से लेकर फिर यहाँ पर आप पर्वत को क्या उखाड़ दोगे, साथ ही जो आपने तो आपकी वाणी ही करोड़ों वज्र के समान है, क्यों आपने इतने शस्त्रों को रखा हुआ है। फिर उन्होंने कहा कि आपका यश तो संसार भर में और कौन बता सकता, आप ही बताए जा रहे हो। और योद्धा तो युद्ध करता है, बातों का बखान थोड़ी करता है, लगता है आप अपने घर में ही योद्धा थे, असली योद्धा से आपका पाला नहीं पड़ा। तो ये सारी बातें व्यंग में करते हैं वो। <clears throat> अब बताना है आपको कि इन पंक्तियों में अलंकार कौन सा है। अलंकार पर हम आ गए, ये आपका यहाँ व्याकरण का वाला भाग हो गया। बालक बोली बधऊ नहीं तो ही, ब ब ब का प्रयोग है। देखिए बालक बोली बधऊ, तो यहाँ पर बाबा का प्रयोग है, और बाबा का प्रयोग होने से कौन सा अलंकार है? जब आवृत्ति होती है, एक अक्षर की आवृत्ति, एक वर्ण की आवृत्ति, तो अनुप्रास अलंकार होता है, और हा की आवृत्ति भी है, ठीक। तो इस कारण से क्या हुआ, ये अनुप्रास अलंकार हुआ। अगला देखिए, अब फिर इसमें आपको अलंकार पहचानना है। कोटि कुलिस सम वचनु तुम्हारा। अब यहाँ पर कोटि कुलिस तो एक तो हो गया अनुप्रास अलंकार। अब यहाँ पर जो वचनों को जिसकी संज्ञा दी गई थी, कठोर वचन थे ना, उसकी संज्ञा दी गई थी, तो इस सम आने से, समानता का बोध कराने से कौन सा हो गया, उपमा अलंकार हो गया। ये अलंकार आपने मेरे यदि पढ़े होंगे तो आपको वहां से समझ में आ जाएगा कि उपमा अलंकार क्यों है। सम से ऐसा करने से क्या आता है, उपमा अलंकार का पता चलता है। अगला है तुम तो कालू हाँक जनुलाबा, बार बार मोहि लागे बुलाबा। यहाँ पर बार बार तो शब्द आया है ऐसे, दो एक ही शब्द दो बार आया है तो पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। फिर क्या है, तुम तो कालू हाँक जनु मोहि लागी, जनु जानो मनो मानो, तुम मानो काल को हाँक रहे हो, तो क्या हो जाता है वहां पर, और या ये मान लिया जाता है तो वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार। आपके शब्दों को बहुत गौर से आपको लेना है, तब जाके आप क्या कर पाओगे, अलंकारों की पहचान। अगला फिर अलंकार पूछा है, लखन उत्तर आहुति सरेस भृगुवर कोप कृशानु, बढ़त देख जल सम वचन बोले रघुकुल भानु। सम, ठीक, सरिस, देखिए अब जरा पर उपमा अलंकार, यही तो हमें देखना है हमें, ठीक है। आप पूरा अर्थ नहीं निकाल पा रहे, लेकिन आप देखिए यदि सरिस शब्द आया है, सम शब्द आया, आपको अलंकार में से उन शब्दों को याद करना। मनहु मानु जरहु जानू, सम से समान से सरस, ये शब्द आते हैं तो ये क्या हो जाते हैं आपके उत्तर। यहाँ पर आहतु सरस सम कोपु कृशानु को क्रोध रूपी रूपक शब्द, तो ये पर क्या है, उपमा अलंकार का प्रयोग हो जाता है। और यहाँ पर हमारा पूरा रिवीजन हो गया। सुपर क्विक रिवीजन, बहुत ही कम प्रश्न, वो प्रश्न जो लाभदायक है, वो प्रश्न जो जरूरी है, वो प्रश्न जो संवादात्मक है, संभव, ये संभव है कि आ सकते हैं। अलंकार तो आपसे पूछा ही जाता है, अलंकार को भूलना मत। अलंकार हुए, पद परिचय हुए, ये जब जब पाठ में आएंगे रहेंगे, ये आपको सुपर क्विक रिवीजन में मिलेंगे, क्योंकि ये आपसे पूछे जाते हैं। सुपर क्विक रिवीजन की श्रृंखला हमारी चल पड़ी और ये चलती रहेगी लगातार, तो इससे जुड़े रहिए। और ये सुपर क्विक रिवीजन हमारा कब तक और किस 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 पार्ट का होगा, इसके लिए चैनल से जुड़ा रहना पड़ेगा। तो आप चैनल के नॉलेज में बने रहेंगे, चैनल की आपको मिलता रहेगा कि कब क्या क्या आने वाला है। तो पढ़ते रहिए, चैनल के साथ जुड़े रहिए, लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए, क्योंकि यही वो माध्यम है जहाँ से आप परीक्षा की तैयारी बहुत आसानी से कर सकते हैं। Thank you.